Hello students, welcome to my channel. I am Rashmi, your maths teacher. तो 6.5 एक्सरसाइज का देखते हैं अब हम यहाँ पर question number 3। Find the local maxima and local minima if any of the following functions. Find also the local maximum and the local minimum values. मतलब आपको बताना है कि किस पॉइंट पर हमें लोकल maxima लोकल minima मिल रहा है और उस पॉइंट को पुट करके और हमें local maximum local minimum values भी यहाँ पर फाइंड करनी है। एज द केस में भी ये हमारे यहाँ पर टोटल 8 पार्ट है क्वेश्चन नंबर 3 के। तो वन बाय वन सॉल्व कर रहे हैं। तो फर्स्ट पार्ट हमने यहाँ पे लिया f x equal to x square. जो आपको इजी लगे मैथड, चाहे ग्राफिकल, चाहे फर्स्ट ऑर्डर, चाहे सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव, जो मैथड आपको इजी लगे उससे आप यहाँ पे कर सकते हो। तो फर्स्ट स्टेप तो हमारी सेम ही होती है। सबसे पहले आपको डिफ्रेंशिएट करना होता है। तो एफ डैश एक्स कितना आ गया यहाँ पे, एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप वही क्रिटिकल पॉइंट्स हमें फाइंड करने होते हैं। तो put f dash x equal to zero to find critical points. तो टू एक्स इक्वल टू आपका जीरो आ गया, तो this implies x equal to zero upon two हो गया, यानी कि एक्स इक्वल टू आपका जीरो हो गया। ये एक अकेला क्रिटिकल पॉइंट आया। तो मैंने आपको कहा था जब आपका एक ही क्रिटिकल पॉइंट आता है तो आप फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव से उसको सॉल्व करो, बाय फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव से। तो उसमें हमारा क्या था, हमें लेफ्ट साइड चाहिए, राइट साइड चाहिए। ये एक्स इक्वल टू आपका जीरो है तो इसके लेफ्ट में x equal to minus one आएगा और इसके राइट में x इक्वल टू वन लेते हैं और इन वैल्यूज को इसमें पुट करके हम यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पॉजिटिव आता है, नेगेटिव आता है, क्या होता है, क्या किस तरह से यहाँ पे काम कर रहा है। तो एफ डैश माइनस वन यहाँ पे कितना आएगा, तो एफ डैश माइनस वन रखोगे तो ये आपका माइनस का टू आ रहा है, मतलब इधर नेगेटिव साइन आ रहा है। और एफ डैश वन रखोगे तो कितना आ रहा है, तो वहां वन रखोगे तो टू वन ज़ा टू गए, यानी यहाँ पे पॉजिटिव आ रहा है। तो इसका मतलब आपका ग्राफ कैसे जाएगा, जब नेगेटिव से पॉजिटिव जाता है तो हमें यहाँ पे मिनिमम वैल्यू मिलती है। तो ये ग्राफ आपका इस तरह से जाएगा। ग्राफ आपको चाहे पता हो या नहीं पता हो, बट ये आपको पता होना चाहिए कि नेगेटिव से पॉजिटिव है तो मिनिमम वैल्यू मिलेगी, पॉजिटिव से नेगेटिव तो आपको मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी। पहले नेगेटिव आ रहा है तो मिनिमम होगी, पहले पॉजिटिव आ रहा है तो आप मैक्सिमम होगी। इस तरीके से आप इसको याद रख लो। तो हमने यहाँ पे इससे सॉल्व करके देख लिया कि जो आपका point of minima, point of आपका यहाँ पर minima है कितना, वो x इक्वल टू जीरो है और हमें वो मिनिमम वैल्यू भी चाहिए तो x इक्वल टू जीरो इसमें पुट करके हम यहाँ पर कैलकुलेट कर लेंगे। तो point of minima, point of minima equal to या लोकल, पॉइंट ऑफ लोकल, हमें लोकल का है इसलिए लोकल, तो पॉइंट ऑफ लोकल minima आपका यहाँ पर कितना हो गया, x equal to zero, x equal to zero पे। नाउ अब वैल्यू चाहिए तो एफ ऑफ जीरो कितना होगा, यहाँ पे जीरो रखेंगे, एफ ऑफ जीरो कितना आएगा, जीरो का स्क्वायर भी zero. This is the value of, this is the local minimum value. तो f zero equal to zero is the local minimum Value. Introduction अगर आपने अच्छे से पढ़ा है तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा कि जिस पॉइंट पे हमें मिनिमम वैल्यू मिल रही है वो पॉइंट ऑफ लोकल minima होता है और उसकी वैल्यू हमें निकालनी तो उस पॉइंट को हम जब इक्वेशन में पुट कर देते तो हमें मिनिमम वैल्यू मिल जाती है। अब यहाँ पे सिर्फ एक ही ग्राफ बन रहा है, एक ही आपका यहाँ पर क्रिटिकल पॉइंट आया है तो सिर्फ एक ही चीज मिलेगी, तो यहाँ पे कोई maxima है ही नहीं। ठीक है, तो जो हमें मिल रहा है ना बस वही लिखेंगे, मैक्सिमम नहीं मिला तो नहीं लिखेंगे। नाउ दूसरा देखो, तो ये रहा हमारा सेकंड पार्ट। अब g x equal to x cube minus three x है, तो वही आप यहाँ पे करो। सबसे पहले हम क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो जी डैश एक्स यहाँ से कितना हो जाएगा, थ्री आके थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा और ये आपका माइनस का थ्री हो जाएगा। तो इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। थ्री हमने बाहर ले लिया क्योंकि यहीं से हमें क्रिटिकल पॉइंट्स निकालने होते हैं। तो अंदर एक्स स्क्वायर माइनस वन बचा, तो x square minus one square लिख सकते हैं। तो ये स्क्वायर माइनस क्या हो गया, बी स्क्वायर हो गया। तो ये आपका ए प्लस बी हो गया और ये आपका यहाँ पर ए माइनस का बी हो गया। नाउ अब आपको क्रिटिकल पॉइंट फाइंड करने के लिए इसको क्या करना पड़ेगा, इक्वल टू जीरो पुट करना पड़ेगा। तो ये three x plus one x minus one equal to zero हो गया। तो थ्री, थ्री तो जीरो में चला जाएगा। जब आपका x plus one equal to zero है तो this implies x equal to कितना है, माइनस वन है। और जब आपका x minus one equal to zero है तो this implies x equal to आपका वन है। तो यहां से हमें दो क्रिटिकल पॉइंट मिले हैं। ठीक है, तो अब आप चाहो तो फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव मेथड भी लगा सकते हो और चाहो तो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव भी लगा सकते हो। तो फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव में क्या करना है, आपको यहाँ x इक्वल टू वन रखना है, इसकी कोई लेफ्ट वैल्यू लेनी है, कोई राइट वैल्यू लेनी है और इसमें पुट करके आपको साइन को देखना है, साइन के अकॉर्डिंग देखना है या ग्राफ ऐसे है या ऐसे है। माइनस है तो minima होगा, प्लस है यहाँ पे तो maxima होगा। तो ये वाला क्वेश्चन मैं ना आपको सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव मेथड से करा लेती हूँ, है ना, वो भी बहुत ईजी मेथड है। तो आपने क्रिटिकल पॉइंट्स निकाल लिए, तो ये हम कर रहे हैं by second order derivative method से। तो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव से हमें अब क्या करना पड़ेगा, डबल डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। तो जी डैश एक्स आपका कितना आ रहा था, ये आ रहा था, है ना। इसको दे दो हमने क्रिटिकल पॉइंट्स निकालने के लिए आगे सॉल्व किया, अदरवाइज जी डैश एक्स तो आपका यही है। तो जी डबल डैश एक्स यानी कि दो बार करेंगे तो एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, टू एक्स होगा, तो थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स हो गया और कांस्टेंट का क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो जी डबल डैश एक्स आपका कितना आ गया, सिक्स एक्स आ गया। अब आपको यहाँ पे क्या करना होता है, इस मेथड में ये वैल्यू इसमें पुट करके देखना होता है कि वैल्यू आपकी पॉजिटिव आ रही है या नेगेटिव। तो यहाँ पे देखो now g double dash one, तो जी डबल डैश वन कितना होगा, सिक्स इंटू वन यानी कि सिक्स आ गया, यानी कि ये आपका यहाँ पर क्या है, ग्रेटर देन जीरो। तो मैंने आपको पहले ही इंट्रोडक्शन में बताया था, जब किसी का डिफरेंशिएशन ग्रेटर देन जीरो है तो वहां पर आपको मिनिमम वैल्यू मिलेगी, यानी x इक्वल टू वन पर आपको मिनिमम वैल्यू मिलेगी। बस डबल डिफरेंशिएशन करके ये क्रिटिकल पॉइंट्स आप इसमें पुट कर दो और यहाँ पे देखो कि वैल्यू पॉजिटिव है या नेगेटिव है। अगर ये वैल्यू पॉजिटिव है तो इस पॉइंट पे हमें यहाँ पर मिनिमम वैल्यू मिलेगी और अगर ये लेस देन जीरो आता तो हमें इस पॉइंट पे मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी। क्यों मिलेगी तो ये आप इंट्रोडक्शन में जाकर के देखना, वहां मैंने अच्छे से समझाया है ना। तो आप क्या लिखोगे, hence X equal to one is point of local minima. यहाँ उल्टा हो जाता है, बड़ा नंबर पॉजिटिव नंबर तो minima मिलेगा, क्योंकि इसका ग्राफ इसी तरीके से बनता है। अब कितनी वैल्यू मिलेगी, तो x equal to one आप कहाँ पुट करोगे, हमारी इक्वेशन में। तो g ऑफ वन यानी कि क्या हो गया, वन का cube minus three into one, तो ये आपका वन माइनस थ्री यानी कि माइनस टू, तो ये आपकी क्या हो गई, लोकल मिनिमम वैल्यू। ये लोकल लोकल मिनिमम पॉइंट, ये लोकल मिनिमम वैल्यू। चलो अब आप यहाँ पे जी डबल डैश के अंदर हमने वन रखा, माइनस वन रखो, तो now g double dash minus one, तो g double dash minus one यहाँ पे क्या होगा, माइनस सिक्स तो एज it is है, एक्स की जगह माइनस वन रखा, तो ये क्या हो गया, माइनस का सिक्स हो गया, माइनस का सिक्स है तो क्या हो गया, लेस देन जीरो हो गया, तो ये आपका पॉइंट ऑफ लोकल मैक्सिमम है। तो क्या लिखोगे, hence x equal to minus one is point of local maxima, local maxima. इसको यहाँ maxima मिनिमम बोलते हैं और यहाँ पे मिनिमम मैक्सिमम बोलते हैं। तो अब कितनी वैल्यू मिलेगी, तो यहाँ पे लिखोगे g of minus one equal to minus one का cube minus three into minus one. हमने यहाँ पे इक्वेशन है ना, इसमें वैल्यू रख दी है, तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये कितना आएगा, माइनस वन का क्यूब माइनस वन और ये माइनस माइनस तो ये प्लस का थ्री हो गया, थ्री माइनस वन टू आया। तो ये हमारी यहाँ पे कर क्या हो गई, local maximum value, local maximum value. इस तरह से आपको आंसर को लिख करके बताना है। तो ये हो गया हमारा बहुत इजी। तो फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव भी समझ गए, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव भी आप यहाँ पे समझ गए। चलो अब थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, तो ये हमारा थर्ड पार्ट। तो यही सेम आपको देखना है कि डिफ्रेंशिएट करने के बाद, क्रिटिकल पॉइंट्स निकालने के बाद हम डिसाइड करते हैं कि कौन से मेथड से इसको करें, है ना। तो ये हमने पहले इसको डिफ्रेंशिएट किया, साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है कॉस एक्स, कॉस एक्स का होता है माइनस का साइन एक्स। अब हमें क्रिटिकल पॉइंट चाहिए तो हम यहाँ पे इसको जीरो रखेंगे, put h dash x equal to zero. तो ये क्या हो गया, cos x minus sine x equal to zero हो गया। तो साइन एक्स को इधर ले आते हैं तो कॉस एक्स इक्वल टू क्या हो गया आपका, साइन एक्स हो गया। तो यहाँ से हमें एक्स की वैल्यू चाहिए तो हम यहाँ से कुछ सॉल्व करते हैं। देखो आ, तो ये कॉस एक्स को अगर मैं इधर ले, देखो इसके मल्टीप्लाई में वन लिख लेते, लिख सकते हैं। तो वन इक्वल टू कितना हो गया, साइन एक्स कॉस एक्स आ गया इसके डिवाइड में। तो sine x upon cos x कितना हो गया, तो ये आपका यहाँ पर टेन एक्स हो गया, टेन एक्स हो गया। अब देखो आपका एक्स कहाँ है, जीरो से पाई बाय टू के बीच में है, तो वन की वैल्यू क्या होती है, टेन पाई बाय फोर होती है, और टेन पाई बाय फोर इसमें आ रहा है आपका, है ना। तो ये इंटरवल जब भी दिया हो तब ध्यान से देखना, अभी आगे सेम क्वेश्चन आएंगे लेकिन इंटरवल आपके चेंज होंगे तो क्वेश्चन के आंसर ही चेंज हो जाएंगे।
तो tan pi by four equal to आपका टेन एक्स हो गया। तो टेन कंपेयर करो तो यहाँ से आपका एक्स कितना आया, पाई बाय फोर आया। यही आपका यहाँ पर क्या है, क्रिटिकल पॉइंट है, ठीक है। तो जब भी ये ट्रिग्नोमेट्री जब भी आती है ना तो आप हमेशा सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव को यूज कर लो कि यहाँ पे इधर लाइन बना के इधर उधर देखने से अच्छा है हम सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव को यहाँ पे यूज करते हैं, क्योंकि उसमें क्या करना है, डबल डिफरेंशिएशन करना है और एक क्रिटिकल पॉइंट इसमें पुट करके और हम देख लेंगे कि ये ग्रेटर है लेस देन है और उससे हमें मिनिमम या मैक्सिमम मिल जाएगा। तो अब यहाँ पे लिखो नाउ क्रिटिकल पॉइंट हमें मिल गया, now h double dash x, तो एच डबल डैश एक्स यानी कि इसका डिफ्रेंशिएशन करना पड़ेगा। कॉस एक्स का यहाँ पर क्या होगा, माइनस का साइन एक्स, और साइन एक्स का क्या होगा यहाँ पर कॉस एक्स। अब ये जो क्रिटिकल पॉइंट है इसमें पुट करते हैं, तो put x equal to pi by four, तो ये हो गया h double dash pi by four equal to minus का साइन पाई बाय फोर और ये माइनस का कॉस पाई बाय फोर। तो ये कितना होता है, वन बाय रूट टू होता है, तो माइनस का वन बाय रूट टू माइनस का वन बाय रूट टू, तो one by root two one time, one by root two one time, तो टू टाइम हो गया, तो ये माइनस का टू टाइम रूट टू हो गया। तो टू को हम क्या लिख सकते हैं, टू को हम root two into root two लिख सकते हैं अपॉन रूट टू, नेगेटिव है तो ये कैंसिल हो गया। तो फाइनल आंसर कितना आया, h double dash pi by four जो है वो आपका कितना आ रहा है, माइनस का रूट टू आ रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ से क्या देख रहे हो, ये माइनस का रूट टू है, मतलब ये वैल्यू क्या है, लेस देन जीरो। जब वैल्यू लेस देन जीरो होती तो हमें क्या मिलता है, यहाँ पे देखो जब वैल्यू लेस देन जीरो होती तो हमें क्या मिलता है, लोकल maxima मिलता है। तो लिख लो यहाँ पर, ठीक है। तो हमने लिख दिया hence x equal to pi by four is point of local maxima and local maximum value कितनी होगी x equal to pi by four पे, तो यहाँ पे बस पाई बाय फोर रखना है। तो साइन पाई बाय फोर क्या होता है, one by root two, cos pi by four क्या होता है, वन बाय रूट टू, और one by root two one by root two two time है तो टू बाय रूट टू हो गया, ठीक है। और ये अभी आपको ऊपर दिखाया था, ये कैंसिल होकर क्या बन जाएगा, रूट टू हो गया। तो इसका मतलब आपके यहाँ पे पॉइंट ऑफ लोकल maxima ये है और maximum value at x equal to pi by four आपकी ये है। इजी। चलो नेक्स्ट, अब देखो ये जो फोर्थ पार्ट है इसमें फंक्शन आपको sine x minus minus cos x दिया हुआ है और इंटरवल क्या है, जीरो से टू पाई। ये वाला जो इंटरवल था ना, अभी जो हमने क्वेश्चन किया जीरो से पाई बाय टू, मतलब हमने सिर्फ वैल्यू इस इंटरवल में ही निकाल दी, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट, क्योंकि ये जीरो है, ये पाई बाय आपका टू है, तो यहाँ सिर्फ आपका क्या आ रहा था, पाई बाय फोर आ रहा था। अब इस इंटरवल में ये क्या बात कर रहा है, जीरो से टू पाई, एक्स कहाँ बिलोंग कर रहा है, जीरो से टू पाई, यानी कि अब हमारे चारों क्वाड्रेंट की यहाँ पे बात होगी, क्योंकि ये जीरो है, ये आपका पाई बाय टू है, ये आपका पाई है, ये थ्री पाई बाय टू है और ये आपका यहाँ पे टू पाई है ना। तो चारों क्वाड्रेंट की यहाँ पे बात होगी। तो हमेशा ये जो इंटरवल दिया ना इसको अच्छे से स्टडी करना। तो वही काम जो हमें करना होता है, हमें maxima minima निकालना है, तो पहले इसका डिफ्रेंशिएशन करो। तो एफ डैश एक्स कितना है, साइन एक्स का कॉस एक्स होता है, कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स होता है, तो माइनस माइनस आपका यहाँ पर क्या हो गया, प्लस का साइन एक्स हो गया। ठीक है, अब क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए हम क्या करेंगे, एफ डैश एक्स को जीरो पुट करेंगे, तो put f dash x equal to zero, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, cos x plus sine x equal to हो गया जीरो। तो अब आप यहाँ पे देखो, पहले इसके अंदर यहाँ बीच में क्या आ रहा था, माइ यहाँ पे माइनस था, तो ये इजीली हमें टेन मिल गया, लेकिन यहाँ पे बीच में क्या आ रहा है आपका, प्लस आ रहा है, तो हम किसी एक को उधर ट्रांसफर कर देते हैं। माना कि हम कॉस एक्स को उधर भेज रहे हैं, तो साइन एक्स इक्वल टू क्या हो गया, माइनस का कॉस एक्स हो गया। तो कॉस को इधर भेज देते हैं, तो ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, sine x upon cos x equal to minus one हो गया। तो ये आपका tan x equal to minus one हो गया। तो ये क्वेश्चन हम अलग तरीके से भी कर सकते थे कि यहाँ साइन एक्स है तो हम कॉस को यहाँ पे साइन में चेंज कर लें, pi by two plus theta करके, या इसको हम यहाँ पे कॉस में चेंज कर लें। बट मैंने पुराना क्वेश्चन आपको टेन की फॉर्म में बताया ना, तो ये भी मैं आपको टेन में ही बता रही हूँ। आगे भी आएंगे उस तरह के क्वेश्चन, वहां पे मैं आपको समझा दूंगी। तो अब यहाँ पे आप सीधा सा जैसे हमने वहां टेन पाई बाय फोर लिखा था वो नहीं लिखे, क्योंकि अब आपको यहाँ पे ये शो करना है, अब आपको वो, क्योंकि हम यहाँ पे क्या करें, क्रिटिकल पॉइंट्स निकालने हैं, तो हमें x की वो वो इस इंटरवल में आने वाली वो सारी वैल्यू यहाँ पे रखनी है कि जिसमें x की वैल्यू, टेन एक्स की वैल्यू क्या है, माइनस वन है। तो आप यहाँ पे देखो कौन कौन से क्वाड्रेंट में आपका टेन नेगेटिव होता है, देखो ऑल स्कूल टू कॉलेज, तो सेकेंड क्वाड्रेंट में एंड आपका थर्ड क्वाड्रेंट में टेन की वैल्यू क्या होती है, नेगेटिव होती है। तो यहाँ से हमें क्या वैल्यू मिलेगी, दो वैल्यू मिलेगी, है ना। वहां उस इंटरवल में जीरो से पाई बाय टू में एक ही वैल्यू मिली थी, यहाँ दो वैल्यू मिलेगी। तो कैसे करेंगे, यहाँ पे देखो tan x equal to minus रख देते हैं, वन की वैल्यू क्या होती है, टेन पाई बाय फोर होती है। तो टेन यहाँ पे चेंज नहीं होना चाहिए, तो हमें पता है इस लाइन पे चेंज नहीं होता है, इस लाइन पे चेंज होता है, साइन का कॉस हो जाता है, इस तरह से चेंज होता है ना, इस लाइन पे चेंज नहीं होता है। तो क्या लिखेंगे फिर यहाँ, ठीक है, तो x is tan x is negative in second and fourth quadrant. तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, इस वाले क्वाड्रेंट में नेगेटिव है तो टेन, इसको यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, tan pi minus pi by four लिख सकते हैं, क्योंकि हमें पता है कि tan pi minus pi by four क्या होता है, तो माइनस का टेन पाई बाय फोर होता है, ये हमें पता है। इसकी जगह पे हम ये लिख सकते हैं। एक और अगर इस क्वाड्रेंट की हम बात करें तो यहाँ पे टू पाई है, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है, तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, tan two pi minus pi by four लिख सकते हैं, क्योंकि इस इंटरवल में आने वाली सबकी हमें बात करनी है। तो ये भी हमारा क्या होता है, tan two pi minus pi by four भी माइनस का टेन पाई बाय क्या होता है, फोर होता है। तो इसकी जगह पे हम ये और ये ये दो चीजें यहाँ पर लिख सकते हैं। तो यहाँ पे लिखो, तो हियर अब आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक तो tan x equal to tan pi minus pi by four हो जाएगा, एंड एक और यहाँ पर क्या हो जाएगा, tan x equal to tan Two pi minus pi by four हो जाएगा। ये हो गया। तो यहाँ से हमें देखो वैल्यू क्या मिलेगी अब, क्योंकि नेगेटिव को तो हम कंपेयर कर नहीं सकते, नेगेटिव साइन है इसलिए दोनों, अगर ये पॉजिटिव होता तो हम कंपेयर कर सकते थे। तो टेन एक्स इक्वल टू इसको सॉल्व करो, tan four pi minus pi, तो ये आपका थ्री पाई बाय फोर हो गया। और यहाँ पे कितना हो जाएगा, tan x equal to four two ज़ा एट पाई, तो ये आपका यहाँ पर कितना हो जाएगा, tan seven pi by four हो जाएगा। तो टेन से टेन आपका कैंसिल हो गया, सॉरी कैंसिल क्या हो गया, हमने कंपेयर किया तो यहाँ से x इक्वल टू आपका थ्री पाई बाय फोर आया, यहाँ से x equal to seven pi by four आया, और ये दोनों ही वैल्यू जो है वो इस इंटरवल में ही रहती है। अगर कोई वैल्यू हमें ऐसी मिल जाती है जो इस इंटरवल से बाहर चली जाएगी तो उसको हम वहां पर नहीं लेंगे। तो ये काम हमने यहाँ पे कर लिया कि भाई दो क्रिटिकल पॉइंट्स यहाँ से निकाल लिए। तो अब मैंने कहा था जब भी आपकी ट्रिग्नोमेट्री आती है तो आप सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव से ही इसको सॉल्व करो। तो हम कर रहे हैं बाय सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव से, है ना। तो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव में आपको क्या करना पड़ेगा, अगेन इसका डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा, तभी हम ये क्रिटिकल पॉइंट्स पुट कर पाएंगे। तो एफ डबल डैश एक्स निकालते, तो एफ डबल डैश एक्स में ये कॉस एक्स है, कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, माइनस का साइन एक्स, और साइन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, तो यहाँ पर होता है कॉस एक्स। अब आप यहाँ पे क्रिटिकल पॉइंट्स को पुट करके देखो कि कहाँ वैल्यू नेगेटिव आ रही है, कहाँ वैल्यू पॉजिटिव आ रही है। तो यहाँ पे देखो f double dash three pi by four निकालते हैं, तो ये हो गया माइनस का sine three pi by four plus cos three pi by four हो गया। तो थ्री पाई बाय फोर की एक्चुअल में हमें वैल्यू नहीं पता होती है, थ्री पाई बाय फोर होगा कितना, देखो pi by four forty five होता है, तो forty five into three, five three fifteen का फाइव और ये one thirty, one thirty five की वैल्यू आपको पता होती है, नहीं होती, तो हमें इसको ब्रेक करके लानी पड़ेगी। तो हमने देखो अभी थ्री पाई बाय फोर को क्या लिखा था, थ्री पाई बाय फोर क्या, pi minus pi by four, तो यहाँ पे पी लिख लेते हैं pi minus pi by four, और यहाँ पर भी same cos pi minus pi by four. तो pi minus pi by four कौन से क्वाड्रेंट में जाता है, सेकंड क्वाड्रेंट में। तो सेकंड क्वाड्रेंट में साइन तो होता है पॉजिटिव, कॉस होता है नेगेटिव, तो ये आपका माइनस का साइन पाई बाय फोर हो जाएगा, और cos pi minus pi by four second quadrant में आता है, तो माइनस का कॉस पाई बाय फोर हो जाएगा। अब cos pi by four sine pi by four की वैल्यू क्या होती है, वन बाय रूट टू, तो ये माइनस का वन बाय रूट टू हो गया, ये भी माइनस का वन बाय रूट टू हो गया। तो दोनों आपके नेगेटिव है तो दोनों ऐड हो जाएंगे, तो वही माइनस का टू अपॉन रूट टू, तो टू को वही root two into root two लिख सकते हैं, तो ये नीचे से एक रूट टू कैंसिल हो जाएगा, तो माइनस का रूट टू आ रहा है, तो ये क्या है, less than zero, negative value आ रही है ना, तो लेस देन जीरो। तो डबल डैश एक्स में जब आपका आंसर लेस देन जीरो होता है तो हमें क्या मिलता है, तो यहाँ पे हमें मैक्सिमम वैल्यू मिलती है। छोटा होगा डबल डिफरेंशिएशन तो मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी, और बड़ा होगा तो हमें मिनिमम वैल्यू मिलेगी। तो हम लिख लें कि x equal to three by four जो है वो पॉइंट ऑफ लोकल maxima है, और लोकल मैक्सिमम अगर वैल्यू चाहिए तो ये थ्री बाय बाय फोर हमें क्वेश्चन में रख करके वैल्यू निकालनी पड़ेगी।
So x equal to three pi by four is point of local maxima. अब वैल्यू निकालनी तो थ्री पाई बाय फोर हमने यहाँ पे रख दिया है ना, तो थ्री पाई बाय फोर को यहाँ रख करके सॉल्व करो तो sine three pi by four कितना आया था, तो ये आपका वन बाय रूट टू आया था, तो सेम यहाँ पे भी इतने आएगा वन बाय रूट टू, और three cos three pi by four भी वन बाय रूट टू आया, तो ये आपका यहाँ पर कितना आया वन बाय रूट टू। लेकिन यहाँ पे माइनस का साइन हो रहा है क्योंकि यहाँ प्लस था ना, क्योंकि cos pi minus pi by four क्या होता है, माइनस का कॉस पाई बाय फोर, तो ये माइनस मिलके यहाँ प्लस हो जाएगा। तो ये two time one by root two, तो अगेन टू बाय रूट टू आया और यहाँ से आपकी रूट टू वैल्यू आ गई। तो ये लोकल मैक्सिमम वैल्यू हो गई जो हमें इस पॉइंट पे मिली है। अब सेम हम यहाँ पे क्या करेंगे, सेवन पाई बाय फोर पे भी चेक करते हैं, तो f double dash x at seven pi by four निकालते हैं, तो f double dash seven pi by four, तो यहाँ पे वैल्यू रखो, एफ डबल डैश एक्स हमारा ये रहा, माइनस का sine seven pi by four plus cos seven pi by four. तो सेवन पाई बाय फोर की जगह हमने क्या रखा था, two pi minus pi by four, तो यहाँ पर भी हम सेम रख लेते हैं, माइनस का sine two pi minus pi by four और ये आपका हो गया cos two pi minus pi by four. तो two pi minus pi by four किस में आता है, two pi minus pi by four यहाँ आता है फोर्थ क्वाड्रेंट में। फोर्थ क्वाड्रेंट में आपका कॉस पॉजिटिव होता है, साइन नेगेटिव होता है, तो बस यहाँ पे आना है, साइन आपका नेगेटिव होता है तो ये आएगा कितना आएगा, माइनस का साइन पाई बाय फोर, तो ये माइनस माइनस मिलके पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये साइन पाई बाय फोर हो गया और यहाँ से आपका कॉस पाई बाय फोर हो गया, क्योंकि cos two pi minus pi by four positive होता है। तो ये यहाँ से अगर आप वैल्यू पुट करोगे तो ये भी वन बाय रूट टू आएगा और ये भी वन बाय रूट टू आएगा, और अभी हमने सॉल्व किया ये कितना आ रहा है, रूट टू आ रहा है। तो रूट टू आपका कितना होता है, greater than zero. Root two की वैल्यू क्या होती है, वन पॉइंट फोर वन फोर होती है, तो ये ग्रेटर देन जीरो, तो इसका मतलब ये क्या है, point of local minima, greater पे minima मिलेगा। अब हमें क्या निकालना है, लोकल मिनिमम वैल्यू, तो बस वही जो हमारा क्वेश्चन है उसमें सेवन पाई बाय फोर हमें यहाँ पे क्या करना है, पुट करना। तो लिखो एफ ऑफ, अच्छा यहाँ गलत लिया, एफ डबल डैश नहीं, f of f of seven pi by four हो गया। अच्छा ये तो हमने डबल डैश निकाला ना, ये तो एज इट इज रहेगा। Yes, f of seven pi by four, तो sine seven pi by four minus cos seven, question जो है उसमें हम वैल्यू रख रहे हैं, तो sine seven pi by four कितना आया था, माइनस का साइन पाई बाय फोर आया था। ये अभी हमने ऊपर सॉल्व किया ना, ये देखो ये सॉल्व किया तो माइनस का आया था, ये माइनस माइनस मिलके प्लस हो गया था, तो ये फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन नेगेटिव होता तो इसलिए negative sine pi by four. फिर cos seven pi by four तो कॉस पाई बाय फोर ही होता है, क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस पॉजिटिव होता है, तो ये माइनस का one by root two minus का वन बाय रूट टू, तो माइनस माइनस टू टाइम, ये हमने ऊपर सॉल्व किया था, कितना आया आपका, माइनस का रूट टू आ गया। तो ये आपका क्या है, लोकल मिनिमम वैल्यू, और ये पॉइंट है आपका लोकल मिनिमम, तो ये लोकल मिनिमम वैल्यू हो गई। ठीक है, तो I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया। तो अभी आ, क्योंकि सिर्फ बीच में एक साइन चेंज होने से देखो क्वेश्चन और इंटरवल चेंज होने से आपका क्वेश्चन कितना लेंथी हो गया, क्योंकि इससे पहले वाला क्वेश्चन इतना ईजी था। जितने आगे और क्वेश्चन आएंगे उसमें तो पांच छह पॉइंट्स आएंगे, उनको हम सभी को हमें सॉल्व करना पड़ेगा। तो बस ये वाला मेथड इसके लिए इजी है, सेकंड डेरिवेटिव मेथड, इससे आप इजीली क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे। नाउ नेक्स्ट देखो, चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये तीनों क्वेश्चन इजी है हमारे, ये जो क्वेश्चन है ना वो सारे इजी है क्योंकि एक पॉलिनोमियल इक्वेशंस आपकी यहाँ पर आ रही है। तो वही इसको पहले हमें डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो एफ डैश एक्स कितना आएगा, यहाँ से आएगा three x square, x square का टू एक्स होगा डिफ्रेंशिएशन तो ये ट्वेल्व एक्स हो गया, एक्स का वन हो जाएगा तो यहाँ से नाइन हो जाएगा और कांस्टेंट का क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब इसको हम यहाँ पे क्या कर लेते हैं, थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। तो ये थ्री हमने बाहर निकाला तो x square minus four x plus आपका थ्री हो गया। तो और इसको सॉल्व कर लेते हैं क्योंकि हमें आगे जाके क्या निकालने हैं, क्रिटिकल पॉइंट्स निकालने हैं। तो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग कर लेते हैं। तो ये एक्स स्क्वायर हो गया, थ्री मल्टीप्लाई करने पर थ्री आना चाहिए, प्लस करने पर फोर आना चाहिए। तो थ्री वन जा थ्री, तो माइनस का थ्री एक्स माइनस का एक्स प्लस का आपका थ्री हो गया। तो ये इक्वल टू थ्री, इन दोनों में से कॉमन एक्स निकल गया तो एक्स माइनस थ्री बचा। इसमें से यहाँ नेगेटिव साइन है तो नेगेटिव का वन कॉमन निकला, एक्स माइनस का थ्री हो गया। तो ये आपका कितना हो गया, थ्री है ये, और एक्स माइनस थ्री एक निकल गया और एक्स माइनस वन एक निकल गया। तो हमने इसको पूरा सॉल्व कर लिया। नाउ अब इसको क्या करेंगे, डिफरेंट इसको जीरो के इक्वल पुट करेंगे, put f dash x equal to zero. तो three x minus three x minus one equal to zero. तो this implies x equal to क्या होगा, थ्री तो जीरो में चला जाएगा। जब x minus three equal to zero है तो एक्स इक्वल टू थ्री होगा, जब x minus one equal to zero है तो एक्स इक्वल टू वन हो जाएगा। यानी हमें यहाँ पे दो क्रिटिकल पॉइंट्स मिले, थ्री एंड वन। तो दो मिले तो हम डबल डिफ्रेंशिएशन वाला फॉर्मूला लगाते हैं। तो नाउ अब आप यहाँ पे एफ डबल डैश एक्स निकालो, तो एफ डबल डैश एक्स निकालेंगे, क्रिटिकल पॉइंट्स रखेंगे, ग्रेटर लेस देन है चेक करेंगे और हमें मैक्सिमम मिनिमम मिल जाएंगे। तो करो एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन टू एक्स, तो थ्री टू जा सिक्स एक्स हो गया और एक्स का वन हो गया, तो यहाँ से आपका क्या मिल गया, माइनस का ट्वेल्व मिल गया। ठीक है, चलो अब यहाँ क्रिटिकल पॉइंट्स पे वैल्यू निकालो, तो एफ डबल डैश थ्री ये कितना हो गया, six into three minus twelve, तो यानी कितना हो गया एटीन माइनस ट्वेल्व, तो ये आपका कितना हो गया, सिक्स आ गया। ठीक है, फिर आपका एफ डबल डैश वन निकाला, तो ये कितना हो गया, six into one minus twelve, तो ये आपका कितना हो गया, सिक्स माइनस ट्वेल्व, तो सिक्स माइनस ट्वेल्व माइनस का सिक्स आ गया। तो आपने क्या डबल डिफरेंशिएशन, ये ग्रेटर देन जीरो आ रहा है और ये आपका लेस देन जीरो आ रहा है, तो ग्रेटर देन जीरो आ रहा है तो इसके लिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये जो थ्री है ये पॉइंट ऑफ लोकल minima होगा, क्योंकि यहाँ ग्रेटर देन जीरो है तो एक्स इक्वल टू थ्री यहाँ पे क्या होगा, लोकल minima. लिखो x equal to three is point of local minima. ठीक है, और वैल्यू कितनी होगी, तो एफ ऑफ थ्री, यहाँ पे वैल्यू पुट करके सॉल्व करो भाई, लोकल minima तो है लेकिन मिनिमम वैल्यू कितनी है, तो यहाँ पे थ्री पुट करना है, तो ये कितना होगा, थ्री का cube minus six into three का square plus nine into three plus आपका फिफ्टीन हो गया। तो थ्री का cube twenty seven, three square nine, nine six जा फिफ्टी फोर हो गया, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और प्लस का सिक्सटीन, तो twenty seven twenty seven fifty four होता है, तो फिफ्टी फोर से फिफ्टी फोर कैंसिल, यहाँ से आपका कितना आ गया, आ, ये एक सेकेंड क्या था हमारा, सिक्सटी नहीं फिफ्टी नहीं है, ये भी आपका फिफ्टीन है। तो यहाँ से हमारा आंसर फिफ्टीन आ गया। तो ये क्या है आपकी local minimum value at x equal to three है। ठीक है, अब इसका देखो ये हमें क्या मिला यहाँ पे, लेस देन जीरो मिला, तो ये हमारे मैक्सिमम वैल्यू देगा। तो ये आपका क्या हो गया, पॉइंट ऑफ लोकल maxima. तो क्या लिखोगे, x equal to one is point of local maxima. ये क्या है, पॉइंट ऑफ लोकल maxima है। तो अब क्या वैल्यू है, तो f double dash one, f double dash नहीं, एफ डैश वन, जो ऊपर क्वेश्चन है इसमें वन पुट करके देखना है। तो ये आपका कितना आ जाएगा, वन पुट करो तो ये वन का cube minus six into one का square plus nine into one plus आपका फिफ्टीन हो गया। तो कितना, one minus six plus nine plus आपका फिफ्टीन हो गया। तो फिफ्टीन प्लस वन सिक्सटीन हो गया, सिक्सटीन में सिक्स गया ten, ten plus one nine, nineteen हो गया। ठीक है, तो ये आपका नाइनटीन आ गया। तो ये आपका लोकल maxima था और ये क्या है, लोकल मैक्सिमम वैल्यू। ठीक है, तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर यहाँ पे फिफ्थ पार्ट भी हो गया। Now next देखते हैं, ये भी बिल्कुल ऐसे ही करेंगे। सिक्स पार्ट यहाँ पे g x equal to x by two plus two upon x. तो डिफ्रेंशिएशन करते हैं, जी डैश एक्स कितना आएगा, वन बाय टू तो हमने अलग कर दिया, d by d x of x क्या होता है, वन होता है, तो यहाँ पे वन बाय टू रह जाएगा। फिर यहाँ पे भी टू अलग कर दिया, d by d x of one upon x क्या होता है, तो d by d x of one upon x होता है माइनस का one upon x square. Formulas याद होंगे तो बहुत ईजिली काम कर लोगे। तो ये माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर हो गया, तो ये कितना आ गया, one by two plus minus minus two upon क्या हो गया, एक्स स्क्वायर हो गया। ठीक है, तो ये हमारा जी डैश एक्स हो गया। अब इक्वल जीरो रखो क्रिटिकल पॉइंट्स फाइंड करने के लिए, तो put g dash x equal to zero, तो ये क्या हो गया, one by two minus two upon x square equal to zero. तो नेगेटिव को उधर ले जाते हैं, तो ये हो गया one by two equal to two upon x square. तो ये एक्स स्क्वायर उधर चला जाएगा, cross multiply x square equal to two two ज़ा फोर हो गया। X square equal to four है, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, प्लस माइनस का टू हो जाएगा। भाई यहाँ पे टू का स्क्वायर आएगा ना, तो प्लस का टू का स्क्वायर भी हो सकता है, माइनस के टू का स्क्वायर भी हो सकता है, तो दो वैल्यू यहाँ से आ गई। तो यहाँ से हमें क्या मिला, हैंस एक्स इक्वल टू हमें एक प्लस टू मिला और एक हमें माइनस टू, दो क्रिटिकल पॉइंट्स मिले। अब आप यहाँ पे देखो कि मेरे लिए यहाँ पे फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव मेथड लगाना ज़्यादा इजी है। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पे देखो ये हमारा ये हमने डिफ्रेंशिएशन किया तो ये आया। अब अगर मैं इसका फिर से डिफ्रेंशिएशन करूंगी तो ये एक्स स्क्वायर को पहले ऊपर ले जाओ, नेगेटिव टर्म आएगी, वो सब थोड़ा हमें यहाँ पे कैलकुलेट करना थोड़ा टफ हो रहा है ना, जी डबल डैश एक्स निकालना थोड़ा सा कैल टफ लग रहा है, तो क्यों ना हम इसको फर्स्ट डेरिवेटिव से कर लें। जहाँ पे भी आपको लगे कि नहीं यहाँ पे डबल डिफ्रेंशिएशन करना मुश्किल हो रहा है तो उसका फर्स्ट ऑर्डर से कर सकते हो, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो ये x की हमारी दो वैल्यू आ रही है। तो एक चीज मैंने आपको पहले ही कहा है कि जो भी इंटरवल आपको दिया है उसको आपको अच्छे से देखना है। X इसने क्या कहा है हमारा ग्रेटर देन जीरो, लेकिन हमारी x की वैल्यू दो आ रही है, एक प्लस टू आ रही है, एक माइनस टू आ रही है, लेकिन ये वाली बात तो इसको फुलफिल ही नहीं कर रही है। ये माइनस टू, अगर मैं x की माइनस टू रखूँ तो माइनस टू थोड़ी ना बड़ा है जीरो से, तो इसका मतलब यहाँ पे हम लिखेंगे कि बट it is given कि x बड़ा है टू से, तो सिर्फ ये नंबर इस कंडीशन को सेटिस्फाई करता है, तो हमारा x इक्वल टू टू ही आएगा। तो अब मैं सिर्फ एक नंबर को चेक करने के लिए क्यों डबल डिफरेंशिएशन में जाऊं, मैं यहाँ पे क्या कर लेती हूँ, हम फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव से ही इसको सॉल्व कर लेते हैं, क्योंकि फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव से ईजी हो जाएगा, एक पॉइंट है तो। तो ये मेरा यहाँ पे ले लिया x इक्वल टू टू ले लिया, x इक्वल टू टू ले लिया। अब मैं यहाँ x इक्वल टू वन इसके पास वाला ले लेती हूँ, यहाँ x इक्वल टू मैं थ्री ले लेती हूँ। तो चलो चेक करो, तो g डैश वन, तो g डैश वन कितना हो जाएगा, वन बाय टू, तो वन बाय टू ही रहेगा, फिर माइनस टू अपॉन वन, तो ये आपका टू ही रह गया, वन का स्क्वायर वन ही होता है। तो ये कितना आ गया आपको, बस आपको साइन देखना है, तो ये नेगेटिव वैल्यू आ रही है, क्योंकि देखो छोटे में से बड़ा जा रहा है तो ये आपकी नेगेटिव वैल्यू आ रही है। इसको सॉल्व करोगे तो ये आपका थ्री बाय कितना हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर, फोर में से वन गया तो थ्री बाय टू हो रहा है। तो ये आपकी वैल्यू क्या आ रही है यहाँ पर, नेगेटिव आ रही है, मतलब इधर हमें नेगेटिव वैल्यू मिल रही है, ठीक है। फिर जी डैश टू निकालो, तो जी डैश टू के लिए फिर से वैल्यू इसमें पुट करो वन बाय टू ही, और ये टू अपॉन टू का स्क्वायर यानी फोर हो जाएगा, तो one by two minus two upon four हो गया, तो टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो one by two minus one by two यहाँ पर आ, अच्छा सॉरी सॉरी टू थोड़ी ना लेंगे, थ्री लेंगे ना, यस यही गड़बड़ है, टू तो हमें पॉइंट पे चेक कर रहे हैं, तो वन बाय टू और ये आपका कितना हो जाएगा टू अपॉन थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, तो नाइन टू ज़ा एटीन हो गया, तो टू नाइन ज़ा और यहाँ पे टू गया, तो नाइन माइनस टू कितना हो गया आपका, आ, यहाँ पे nine minus two seven by eighteen हो रहा है। तो ये आपकी वैल्यू क्या है, पॉजिटिव है, तो यहाँ हमें क्या मिल रहा है, पॉजिटिव। पहला नेगेटिव है तो मिनिमम वैल्यू मिलेगी, है ना, पहला नेगेटिव है तो क्या मिलेगी, मिनिमम। तो ये इस तरह से ग्राफ इस तरह से बनेगा, ठीक है। तो हमने लिख दिया पॉइंट ऑफ लोकल minima कहाँ मिलेगा, एक्स इक्वल टू टू पे, जो हमारा क्रिटिकल पॉइंट था, और कितना मिलेगा, तो यहाँ पे आप टू पुट करके सॉल्व कर लो। तो ये आपका कितना हो गया, जी ऑफ टू, जी में था ना हमारी इक्वेशन, तो g of two equal to x upon two, तो two upon two, two upon x तो टू अपॉन टू हो गया, तो टू अपॉन टू क्या हो गया वन, टू अपॉन टू क्या हो गया वन, तो one plus one equal to two, ये हमें वैल्यू मिली है। तो ये पॉइंट ऑफ लोकल जो पॉइंट ऑफ लोकल maxima है वो ये है, और लोकल मिनिमम जो वैल्यू है वो आपकी ये है, ठीक है।
तो now seven part देखो, ये भी इसी तरीके का है और यहाँ पे कोई x के लिए कोई यहाँ बाउंडेशन नहीं दी हुई, तो वही सबसे पहले हम g डैश x को कैलकुलेट करेंगे। तो g डैश x ये क्या हो गया, u अपॉन we की फॉर्म में, तो हमें इसको डिफ्रेंशिएशन करना पड़ेगा। डिनोमिनेटर का क्या बन जाएगा, होल स्क्वायर, फिर आपका डिनोमिनेटर यहाँ पे एज इट इज रहता है और d by d x of क्या होगा यहाँ पे वन हो जाएगा, फिर minus one as it is रहेगा और d by d x of x square plus आपका टू हो जाएगा। ठीक है, तो ये तो कांस्टेंट का डिफरेंशियल जीरो होता है, तो ये तो आपका पूरा का पूरा जीरो हो गया, तो यहाँ से ये जीरो हो गया, माइनस बचा, d by d x of x square कितना होता है तो टू एक्स होता है, d by d x of two constant का जीरो हो गया, तो सिर्फ हमारे पास ये बचा एक्स स्क्वायर प्लस टू का होल स्क्वायर। ठीक है, अब हमें क्या चाहिए, क्रिटिकल पॉइंट, तो यहाँ पे जी डैश एक्स को इक्वल क्या रखना पड़ेगा, जीरो रखना पड़ेगा, तो माइनस का two x upon x square plus two का whole square equal to zero, तो ये इसमें जाके मिल जाएगा, तो माइनस का two x equal to zero, zero से मल्टीप्लाई होकर जीरो बना देगा, तो माइनस का two x equal to zero, x equal to zero upon minus two, zero में किसी से भी डिवाइड करो तो जीरो, तो एक्स इक्वल टू जीरो हमारा क्रिटिकल पॉइंट आया। अब एक ही क्रिटिकल पॉइंट आया और इसको एक और बार डिफ्रेंशिएट करना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा, तो हम यहाँ पे फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव से ही इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो बस बना लो यहाँ पे, ये x इक्वल टू हमने क्या ले लिया, जीरो ले लिया, इधर एक value x equal to minus one ले लेते हैं और एक इधर x equal to plus one ले लेते हैं। तो यहाँ पे जी डैश माइनस वन निकाल करके देखो, जी डैश माइनस वन, तो ये क्या हो गया, माइनस वन इंटू ये, तो ये आपका कितना हो गया, टू हो गया, और माइनस वन का स्क्वायर क्या होता है, वन, तो वन प्लस टू का स्क्वायर क्या हो गया, थ्री, वन प्लस टू यानी थ्री का स्क्वायर, तो ये नाइन हो गया। तो ये आपका यहाँ पे ग्रेटर देन जीरो आ रहा, तो यहाँ हमें प्लस साइन मिल रहा है, और जी डैश यहाँ वन है तो ये वन रख लेते, तो ये कितना हो जाएगा, टू इंटू वन, तो ये माइनस का टू हो गया, और नीचे तो सेम ही आने वाला है, वन का स्क्वायर वन, टू प्लस यानी थ्री का स्क्वायर नाइन हो गया, तो ये आपका लेस देन जीरो आ रहा है, तो यहाँ नेगेटिव वैल्यू आ रही है। तो पहला पॉजिटिव है, इसका मतलब हमें यहाँ पे ये जो पॉइंट है वो लोकल maxima है, और लोकल maxima को यहाँ पुट करेंगे, जीरो रख देंगे तो वन बाय टू में मिल जाएगा। तो बस इस साइन, पहले वाले साइन को देखो कि प्लस है तो हमें यहाँ पे लोकल maxima मिलेगा, तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, ओके, तो x equal to zero is point of local maxima and at x equal to zero local maximum value is zero put कर लेते हैं, तो वन अपॉन जीरो का स्क्वायर प्लस टू, जीरो का स्क्वायर जीरो होता है, जीरो प्लस टू टू, तो ये आपका वन बाय टू आ गया है। ईजी, कोई एक जब भी आता है critical point first order derivative से आप यहाँ सॉल्व कर लो, या आपको लगे कि नहीं डबल डिफरेंशिएशन टफ पड़ रहा है तब भी आप इस मेथड से सॉल्व कर सकते हो। अच्छा, अभी हमारा एक क्वेश्चन और रह गया, ये वाला, इसको देखते हैं हम। लास्ट पार्ट देखो, सबसे पहले हम करते हैं यहाँ पे डबल डिफरेंशिएशन। देखो x यहाँ जीरो से वन के बीच में, तो ये आप यहाँ पे ध्यान रखना।
तो एफ डैश एक्स यहाँ पे कितना हो जाएगा, तो देखो यहाँ दो वैल्यू, दो वेरिएबल है, एक एक्स है एक रूट वन माइनस एक्स है, तो u into we method से हमें इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो पहले एक्स को एज इट इज रहने देते हैं, d by d x of under root of one minus x, फिर आपका यहाँ पे under root of one minus x as it is रहने देते हैं, d by d x of x हो गया। तो यहाँ पे आपका x as it is, d by d x of root x क्या होता है, तो d by d x of root x होता है हमारा यहाँ पे माइनस का one upon two root x, ठीक है। तो ये यहाँ पे कितना आ जाएगा, माइनस का one upon two root x हो गया। एक सेकेंड, नहीं, रूट एक्स का डिफ्रेंशिएशन जो होता है वो होता है one upon two root x होता है, ठीक है। माइनस पता नहीं क्यों दिमाग में आया, ठीक है। तो ये one upon two root x होता है, तो one upon two root x हो गया। और वन माइनस एक्स का डिफ्रेंशिएशन अगर आप करोगे तो यहाँ पे देखो d by d x of one minus x, क्योंकि अभी हमने रूट का किया अंदर का नहीं किया, तो d by d x of one तो हो जाएगा जीरो, फिर minus d by d x of x क्या होगा वन, तो ये zero minus one minus one से मल्टीप्लाई होगा तो ये माइनस आपका वहां से आएगा, ठीक है। फिर plus under root of one minus x और d by d x of x क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो इसको सॉल्व कर, ये पॉजिटिव ना, इसको पहले लिखते हैं under root of one minus x और ये क्या होगा माइनस का x upon two in a root of one minus x हो गया, ठीक है। अब हमें क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए एफ डैश एक्स को जीरो रखना है, तो put f dash x equal to zero, तो ये हो गया under root of one minus x minus का x upon two root one minus x equal to zero हो गया। तो नेगेटिव को उधर ले जाते हैं, under root of one minus x equal to x upon two in a root of one minus x, ठीक है। तो ये उधर चला जाएगा मल्टीप्लाई होने, टू एज इट हो गया, root x into root x क्या होता है एक्स हो जाता है, तो ये वन माइनस एक्स हो गया और इक्वल में एक्स है। ये सॉल्व करो, two minus two x equal to x, minus का टू एक्स इधर आ गया तो two equal to two x plus x हो गया, टू एक्स प्लस एक्स कितना हो गया, तो ये आपका यहाँ पर थ्री एक्स हो गया। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई, तो two by three equal to x हो गया। तो यानी हमें एक ही क्रिटिकल पॉइंट यहाँ पे मिला है। तो एक ही क्रिटिकल पॉइंट मिला तो हम सिंपली यहाँ पे फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव से इसको सॉल्व कर लेते हैं, क्योंकि इसका फिर से डिफ्रेंशिएशन करना और लेंदी काम हो जाएगा। इसका तो ठीक है हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे you upon we लगेगा, तो इससे अच्छा है कि हम फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव से इसको चेक कर लेते हैं। तो ये देखो, ये आपकी देखो थ्री अपॉन टू यानी थ्री का टू में आप यहाँ पे डिवाइड करके देख लो, तो ये पॉइंट लग जाएगा zero, zero point six something होगा, है ना, ये two zero point six six something होगा, क्योंकि हमारा एक्स जीरो से वन के ही बीच में है। तो ये आप यहाँ पे देखो x equal to two upon three हमने रख लिया, तो ये जीरो पॉइंट सिक्स है, तो क्योंकि जीरो रख लोगे तब भी चलेगा, बट हम जो इंटरवल के बीच की चीज़ है ना वही रखते हैं। तो यहाँ एक्स इक्वल टू इससे एक छोटा सा जीरो पॉइंट फोर रख देते हैं, और यहाँ पे वन से थोड़ा सा बड़ा यानी जीरो पॉइंट सिक्स से थोड़ा सा बड़ा जीरो पॉइंट यहाँ पर एट रख लेते हैं ना। और अब हम यहाँ पे वैल्यू निकालते हैं, तो एफ डैश जीरो पॉइंट फोर, हमें सिर्फ साइन देखना है, तो जीरो पॉइंट फोर देखो वन माइनस जीरो पॉइंट फोर क्या होगा, under root of zero point six हो जाएगा, फिर minus zero point six upon two in in root of ये भी जीरो पॉइंट सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ आपको सामने ही दिख रहा है कि ये वैल्यू हमारी बड़ी है, ये वैल्यू हमारी क्या है, छोटी है। क्यों छोटी है? देखो इसको भी आप इनर रूट रूट कर सकते हो, तो ये ऊपर भी रूट जीरो पॉइंट सिक्स होगा, डिवाइड बाय टू हो जाएगा। इसको देखो ऐसे लिख सकते हैं ना, ये जीरो पॉइंट सिक्स को under root zero point six into under root zero point, हमें सिर्फ साइन का आइडिया लगाना है, जीरो पॉइंट सिक्स और टू ये इससे कैंसिल हो गया, तो ये जीरो पॉइंट सिक्स है, बट यहाँ पे zero under root of zero point six में क्या हो रहा है, टू से डिवाइड हो रहा, तो ऑब्वियसली डिवाइड हो रहा तो ये वैल्यू और छोटी हो जाएगी, तो ये वैल्यू हमें यहाँ पे क्या मिलेगी, पॉजिटिव, क्योंकि ये बड़ा है और ये छोटा है, तो इधर हमें वैल्यू मिली है पॉजिटिव। हमें सिर्फ साइन का आइडिया लगाना है, एग्जैक्ट नंबर नहीं निकालना है। अब यहाँ पे 0.8 रखते हैं, तो 0.8 रखेंगे इसके अंदर तो क्या आएगा, under root of one minus zero point eight कितना हो गया, वन माइनस जीरो पॉइंट टू हो गया। फिर minus zero point eight upon two into यहाँ पे भी कितना हो गया, जीरो पॉइंट टू हो गया। ठीक है, अब इसको यहाँ पे देखते हैं, तो यहाँ पे भी जब वैल्यू रखोगे तो ये वैल्यू आपकी यहाँ पर क्या है, छोटी है, है ना, और ये वैल्यू आपकी बड़ी है। अब कैसे देखो, अब थोड़ा सा इसको सॉल्व करते हैं। ये छोटी आपको सामने दिख रही है क्योंकि इसमें न्यूमरेटर क्या है आपका बड़ा है, टू से डिवाइड करोगे तभी उतना छोटा ये नहीं जाएगा। तो यहाँ पे मैं देखो एलसीएम ले लेती हूँ, तो एलसीएम लिया तो क्या हो गया, two in root of zero point two हो गया। ये मैंने एलसीएम लिया, लेने की जरूरत नहीं है बट मैं लिया। तो ये आपका टू यहाँ पे आ गया, दिस इंटू दिस मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट टू हो जाएगा, और यहाँ पे तो जीरो पॉइंट एट ही रहने वाला है। टू इंटू जीरो पॉइंट टू कितना हो गया, जीरो पॉइंट फोर हो गया, माइनस जीरो पॉइंट एट हो गया। तो ऑब्वियस देखो ये छोटा है ये बड़ा है, तो आपका माइनस का जीरो पॉइंट फोर आएगा, और नीचे आपके चाहे जो भी हो लेकिन नेगेटिव साइन तो रहेगा ही रहेगा ना, तो इसका मतलब इसका सोल्यूशन हमें क्या दे रहा है, नेगेटिव वैल्यू दे रहा है। तो यहाँ पे नेगेटिव आ गया, तो प्लस से माइनस, पहला प्लस है तो इसका मतलब हमें मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पर मिलेगी। किस पर, इस पॉइंट पर हमें मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी। तो ये point of max local maximum हो गया, एंड लोकल मैक्सिमम वैल्यू कैसे आएगी, तो एफ एक्स के अंदर एक्स की जगह टू बाई थ्री रख करके आएगी। तो करो इसको सॉल्व, तो ये आपका f of two by three equal to x, यानी कि two by three, हाँ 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 two by three in a root of one minus two by three हो गया। तो करो इसको सॉल्व, ये आपका टू बाई थ्री हो गया और ये three minus two by three हो गया। थ्री माइनस टू क्या हो गया, वन हो गया। One by three into in a root of one by three, तो रूट में से वन बाहर आके क्या हो जाएगा, जितना सॉल्व कर सकते उतना करो, रूट में से वन बाहर आके वन हो जाएगा और ये रूट थ्री हो जाएगा। अब डिनोमिनेटर में हम कभी रूट थ्री नहीं रखते हैं, तो रूट थ्री से ऊपर और रूट थ्री से नीचे मल्टीप्लाई करते हैं। तो ये ऊपर क्या हो जाएगा, टू इंटू वन टू, और ये आपका हो गया टू रूट थ्री हो गया, और root three into root three three, तो थ्री थ्री से आपका क्या हो गया, नाइन हो गया। तो ये हमारी यहाँ पर क्या हो गई, लोकल मैक्सिमम वैल्यू, और पॉइंट हमारा यहाँ पे क्या हो गया, ये रहा। तो समझ में आ गया। चलो अब ये हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे खत्म हो गया। सारे एट पार्ट हमने यहाँ पे इसके सॉल्व कर लिए, बाकी क्वेश्चन हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.